नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार सोनी आप सबका deepak gs academy में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आप जान ही रहे होंगे कि हम लोग बहुत ही पेशेंस रखकर, बहुत ही करबद्ध तरीके से, कतारबद्ध तरीके से SET PRACTICE की srinkhala को करवा रहे हैं और इस SET PRACTICE की srinkhala में आपका भी सहयोग अपेक्षित है। दोस्तों आपको SET PRACTICE करने से पहले आपको हमारी जो क्लासेस होती हैं बोर्ड पर, वो क्लासेस देखनी चाहिए। झारखंड की संपूर्ण srinkhala मैंने पढ़ा रखी है और प्लेलिस्ट भी उसका बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में जा कर के और लिंक पर क्लिक करें आप और सारे प्रकार के वीडियोस को देखें। मेरा दावा है कि झारखंड के जो अध्ययन है उसमें से 50 अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो कम से कम 45 प्लस आप ज़रूर सही कर पाइएगा। ये मेरा निश्चय भी है, दावा भी है, है ना। आइए तो बिना देर किए आज के SET PRACTICE को हम चालू करते हैं। तो यहाँ पर जो सामान्य अध्ययन के पोर्शन में पहला प्रश्न है दोस्तों, वो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दिन विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा दिन विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में 5 जून को मनाया जाता है, है ना। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, आपको ध्यान में रखना है। आइए दूसरे नंबर प्रश्न की तरफ अगर हम चलें तो दूसरा नंबर प्रश्न है यहाँ पर हमारा कि डोगरी, डोगरी बेसिकली डोंगरी भाषा इसको बोलते हैं। डोंगरी भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? डोंगरी भाषा जो है दोस्तों वो मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो आपको मालूम होना चाहिए कि डोंगरी भाषा जो है ये 8वीं अनुसूची में शामिल भाषा है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि 8वीं अनुसूची में शामिल भाषा है, ठीक है। इसके अलावा डोंगरी भाषा को जो बोला जाता है वो मूल रूप से जम्मू कश्मीर के इलाके में बोला जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो डी होगा। आइए तीसरे नंबर प्रश्न की तरफ अगर हम बढ़े दोस्तों, तो हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? तो हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा, ये तो रटा हुआ चीज़ होता है, आदमी का लूसेंट वगैरह में भी दिया जाता है, है ना, कि हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। कौन सा है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। यहाँ देखिए सेंटोरी लिखा हुआ है जो कि सही नहीं है, प्रॉक्सिमा सेंचुरी बोला जाता है इसको, है ना, याद रखिएगा। आइए चौथे नंबर प्रश्न की तरफ हम चलते हैं दोस्तों। तो यह है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो आप जानते ही है कि भारत में अंग्रेज़ों का जो आगमन हुआ वो लगभग 1600 में हुआ और आकर इन्होंने व्यापार करना जो प्रारंभ किया उसी के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की इन्होंने बेसिकली। तो ये इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो 1600 भी हो जाएगा। देखिए कई प्रकार के प्रश्न ऐसे रहते हैं दोस्तों जिसको आप मतलब कि सोच करके भी इतिहास का अगर नॉलेज है थोड़ा बहुत भी तो आप कर सकते हैं उसको, है ना। आइए, इंडियन होम रूल पुस्तक किसने लिखी थी? तो देखिए इंडियन होम रूल अगर यहाँ पर आपका रहता बाल गंगाधर तिलक तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होने के चांसेस थे, लेकिन यहाँ पर बाल गंगाधर तिलक नहीं है दोस्तों, है ना। यहाँ पर इंडियन होम रूल पुस्तक के जो लेखक हो जाएंगे वो एम के गांधी हमारे बाबा हो जाएंगे, यानी कि महात्मा गांधी हो जाएंगे दोस्तों, मोहनदास करमचंद गांधी फुल फॉर्म, है ना। आइए, माले की राजधानी, माले किसकी राजधानी है? माले नहीं, माले किसकी राजधानी है ये आपको बताना है। तो माले जो है दोस्तों वो बेसिकली मालदीव की राजधानी होती है, मालदीव की, है ना। मालदीव है ना, माँ से मालदीव और माँ से माले आपको याद रखना है। मालदीव की राजधानी माले होती है, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा अगर हम चर्चा करें कि अल्जीरिया की राजधानी कहाँ है, तो अल्जीरिया की राजधानी दोस्तों अल्जायरस है। अल्जीरिया की राजधानी अल्जायरस है, ठीक है। केन्या की नैरोबी है, है ना। केन्या की राजधानी कहाँ है? नैरोबी है, आपको याद रखना है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं सातवें नंबर प्रश्न की तरफ कि रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था? तो जाहिर सा बात है कि रविंद्रनाथ टैगोर को उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था दोस्तों, है ना। और यदि गीतांजलि के लिए मिला है तो वो तो साहित्य का क्षेत्र है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा साहित्य के लिए रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था, ठीक है। अंग्रेजी, आठवां प्रश्न है आपका, अंग्रेजी किस राज्य की शासकीय भाषा है? तो देखिए अगर यहाँ पर नागालैंड रहता तो नागालैंड आपका आंसर हो जाता, लेकिन यहाँ पर नागालैंड ना रह करके मेघालय, और आपको याद रखना है कि नागालैंड और मेघालय की जो राजकीय भाषा है, शासकीय भाषा है, वो अंग्रेजी ही है, है ना, आपको याद रखिएगा। तो यहाँ पर मेघालय इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अर्जेंटीना की राजधानी कहाँ है? तो जानिए आप कि अर्जेंटीना की राजधानी कहाँ है। तो अर्जेंटीना की राजधानी दोस्तों कई बार ये विश्व विजेता रह चुका है फीफा वर्ल्ड कप का, फीफा का कई बार विश्व विजेता रह चुका है, है ना, फुटबॉल वर्ल्ड कप का कई बार विश्व विजेता रह चुका है। तो इसकी जो राजधानी है वो ब्यूनस आयर्स है दोस्तों, आपको ध्यान में रखना है। भूटान की राजधानी कहाँ है? दसवां नंबर प्रश्न है हमारा, भूटान की राजधानी क्या है? तो भूटान की राजधानी आप जानते ही हैं दोस्तों कि भूटान की राजधानी जो है वो थिम्पू है, आपको याद रखना है, है ना। आइए ग्यारहवें नंबर प्रश्न की तरफ अगर हम बढ़ें तो ग्यारहवां नंबर जो प्रश्न होगा हमारा वो ग्यारहवां नंबर प्रश्न होगा कि भारतनाट्यम, है ना, भारतनाट्यम किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य है? तो आप जानते ही हैं कि भारतनाट्यम जो है वो किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य है? तो तमिलनाडु की शास्त्रीय नृत्य है। अगर कुचिपुड़ी पूछा जाता आपसे तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का हो जाता। कथकली पूछा जाता आपसे तो कथकली कहाँ का हो जाता दोस्तों? केरल का हो जाता। आपको ध्यान में रखना है इस बातों को, ठीक है। आइए पोर्ट ब्लेयर है ना, पोर्ट ब्लेयर की राजधानी, पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है बेसिकली? तो जाहिर सी बात है ये तो याद रहता है हर लोगों को कि पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार की राजधानी है। बिहार की राजधानी पटना, आंध्र प्रदेश का भी प्रस्तावित है अभी तो खैर कंबाइंड रूप से हैदराबाद ही है, लेकिन बाद में अमरावती हो जाएगा। और पश्चिम बंगाल की राजधानी अब जान ही रहे हैं कोलकाता है, ठीक है। पलासी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो आप जानते ही दोस्तों कि पलासी का युद्ध एक विध्वंसक युद्ध था जिसमें सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था ये। और जो पलासी का युद्ध था वो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लड़ा गया था दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। अंतरिक्ष में यात्रा करने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? अंतरिक्ष में यात्रा करने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो आपको जान करके आश्चर्य होगा कि स्क्वाड्रन लीडर जो राकेश शर्मा थे वही गए थे तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को। कभी-कभी ये डेट पूछ देता है तो आपको यहाँ से याद रखना है इस डेट को कि तीन अप्रैल, राकेश शर्मा ही होंगे, तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को ये गए थे, है ना। और देखिए इसके बारे में एक बड़ा बढ़िया कहानी प्रचलित है कि उस समय हमारी जो प्रधानमंत्री थी वो इंदिरा गांधी जी थी, और उन्होंने राकेश शर्मा से पूछा था कि अंतरिक्ष से बताइए आपको भारत कैसा दिख रहा है। तो राकेश शर्मा ने जवाब दिया था बड़ा अच्छा से है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, यही राकेश शर्मा का जवाब था, है ना। ध्यान दीजिएगा इसको, ठीक है। आइए, पनियन व इरुला जनजातियां किस राज्य में निवास करती हैं? पनियन या इरुला जनजातियां किस राज्य में निवास करती हैं दोस्तों? तो पनियन या इरुला जो जनजाति है वो केरल में निवास करती है। आपको ध्यान में रखना है कि केरल में निवास करती है पनियन या इरुला जनजाति। पनियन या इरुला जनजाति कहाँ निवास करती है? केरल में निवास करती है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते जाते हैं हम लोग, ठीक है। संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान है? ठीक है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर, ठीक है, महाभियोग चलाने का प्रावधान है? तो आपको याद रखना है कि महाभियोग, देखिए महाभियोग शब्द का जो प्रयोग होता है जनरली वो राष्ट्रपति के साथ होता है, और राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है वो अनुच्छेद इकसठ के तहत लगता है दोस्तों। लेकिन यहाँ पर है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश या अन्य न्यायाधीश पर जो लगेगा वो अनुच्छेद 124 के तहत लगेगा। कितना के तहत? अनुच्छेद 124, इसका सी सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, है ना। आइए, सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य या संघीय क्षेत्र कौन सा है? सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य या संघीय क्षेत्र कौन सा है? तो सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य या संघीय क्षेत्र जो है आपको बताना है। संघीय क्षेत्र पूछ रहा है, है ना, कि सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय या संघीय क्षेत्र वाला राज्य जो है वो दिल्ली हो जाएगा। देखिए आमतौर पर राज्य पूछता तो गोवा हो जाता है, यहाँ कंफ्यूजन नहीं करना दोस्तों, अगर राज्य पूछता तो गोवा हो जाता, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश पूछ रहा है आपसे, संघीय मतलब वही होता है केंद्र शासित प्रदेश, तो यहाँ पर दिल्ली हो जाएगा इसका सही सही आंसर, है ना। आइए, भारत में पूंजी निर्माण के आंकड़े एकत्रित करने का काम कौन करता है? भारत में पूंजी निर्माण के आंकड़े एकत्रित करने का कार्य कौन करता है? तो आपको बताना है कि कौन करता है ये काम। तो ये जो काम करता है दोस्तों वो आमतौर पर भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी कि आरबीआई, आप अगर याद रख सके तो इसको, ठीक है, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, आरबीआई और केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी सीएसओ मिलकर इस काम को करती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आइए, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत, जाहिर सी बात है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रधानमंत्री जो मनमोहन सिंह रहे हमारे, है ना, प्रधानमंत्री रहे, और उन्नीस सौ इक्यानवे में यही वित्त मंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव के समय में, ठीक है। तो इन्हीं को, इन्होंने ही लाया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, और आर्थिक सुधार को जन्म, इनको आर्थिक सुधारों का जन्मदाता कहा जाता है एक तरह से, आधुनिक भारत में एक तरह से कहा जाता है दोस्तों। तो यही लाए थे तीन प्रकार के, लिबराइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। तो बेसिकली डॉक्टर मनमोहन सिंह को ही उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाएगा, है ना। आइए बीसवें नंबर प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं दोस्तों। तो बीसवां नंबर जो प्रश्न है हमारा वो है बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था। देखिए ये जब हम इकोनॉमिक्स पढ़ाएंगे तो उस समय बहुत अच्छा से इसको जानिएगा और यूट्यूब पर भी इसकी क्लासेस जाएंगी, है ना। आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें दोस्तों, ताकि जो ऑफलाइन क्लासेस की क्लासेस हैं वो आपको लाइव कर दी जाए और यूट्यूब क्लासेस पर आप पढ़ें। तो बीसवां नंबर जो प्रश्न है इसका आंसर हो जाएगा कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब का था। तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल था दोस्तों वो 2012 से 2017 तक था। और पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई? तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चली थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय में। अच्छा, पंचवर्षीय योजना क्या है? तो पंचवर्षीय योजना जो है पाँच वर्षों का जो होता है एक योजना आयोग बनाया जाता है, संवैधानिक आयोग नहीं होता है, ये संविधान में उल्लेख नहीं है योजना आयोग का, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं और यही एक तरह से थिंक टैंक कहा जाता है इसको। सारा प्रकार का सोचती है कि अगले पाँच साल में क्या होगा, ठीक है। आइए, रूस से इसकी संकल्पना ली गई थी, ठीक है। प्रिंस ऑफ वेल्स किस खेल से संबंधित है? प्रिंस ऑफ वेल्स किस खेल से संबंधित है? आपको बताना है कि प्रिंस ऑफ वेल्स किस खेल से संबंधित है। तो प्रिंस ऑफ वेल्स जो है वो गोल्फ से संबंधित है दोस्तों। और बेसिकली गोल्फ को अमीरों का खेल कहा जाता है, बड़ा महंगा होता है गोल्फ का। नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब का एक पिक्चर भी आया था इस पर, गोल्फ को लेकर के, है ना, ध्यान दीजिएगा।
बात करते हैं कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम संसद सदस्यों और विधानसभा सदस्यों को अयोग्यता से संबंधित है, है ना। संविधान संशोधन अधिनियम, ये बहुत डीप का प्रश्न है दोस्तों, और पॉलिटिकल में जब हम लोग पढ़ेंगे तो इस प्रकार के प्रश्नों को भी देखेंगे, याद रखिएगा। कौन सा संविधान संशोधन जो है वो इनकी अयोग्यता से संबंधित है, आपको याद रखना है। तो ये बावनवां संविधान संशोधन है ना, उन्नीस सौ पचासी में जब दल बदल कानून लाया गया था उनके द्वारा, राजीव गांधी द्वारा का, राजीव गांधी के द्वारा, तो उसी समय में योग्यता अयोग्यता को भी डिफाइन कर दिया गया था, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम, ठीक है। पृथ्वी के कोर केंद्रीय भाग को और किस नाम से जाना जाता है? पृथ्वी के केंद्रीय भाग को और किस नाम से जाना जाता है? तो पृथ्वी के केंद्रीय भाग को दोस्तों गुरुमंडल के नाम से भी जाना जाता है, आपको याद रखना है यहाँ पर। इसका आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का सिलिकॉन वैली कहते हैं? तो जाहिर सी बात है कि ये सबको याद होता है कि भारत का सिलिकॉन वैली किसको कहा जाता है, तो बेंगलुरु को कहा जाता है दोस्तों, ध्यान में रखना है आपको, है ना। आइए, हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में स्थित है? हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो आपको बताना है। हम्बनटोटा बंदरगाह बेसिकली श्रीलंका में स्थित है दोस्तों, है ना। ध्यान देते रहिएगा और अच्छे से याद करते जाइए। मैं दावा करता हूं कि मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके कहाँ से आएंगे, सेट से ही मैं भिजवा दूंगा। इसके अलावा आप क्लासेस करें अगर आपको अच्छी तैयारी करनी है तो, ठीक है। किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी, तो कौन थी? तो ये थी सुचेता कृपलानी, उत्तर प्रदेश की थी। और सुचेता कृपलानी के समय में ही पहली महिला राज्यपाल भी थी सरोजनी नायडू, है ना, याद रखिएगा। आइए, राष्ट्रगीत वंदे मातरम निम्नलिखित में से किसका एक अंश है? वंदे मातरम किसका एक अंश है? तो आप जानते हैं कि बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा सन्यासी विद्रोह पर एक पुस्तक लिखी गई थी आनंद मठ, और उसी आनंद मठ से वंदे मातरम ली गई थी दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, है ना। आइए, पीसो किस देश की मुद्रा है? पीसो किस देश की मुद्रा है? तो पीसो जो है वो इटली की मुद्रा है, है ना, याद रखिएगा। आइए, निम्नलिखित में से किस दिन विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है? यानी कि विश्व मधुमेह दिवस का अगर आप बात कीजिएगा तो वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है दोस्तों। तो उनतीसवें नंबर प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा वो चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। बहुत अच्छा से आपको ध्यान में रखते चल जाना है, ठीक है। आइए थोड़ा सा आगे बात कर लें हम लोग, तीसवें नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं और सामान्य ज्ञान का शायद अंतिम प्रश्न है ये, तीसरा नंबर प्रश्न है ना। तीसवा नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग कि निम्नलिखित योजनाओं और कार्यक्रमों का मेल कीजिए, ठीक है। तो प्रथम योजना, द्वितीय योजना, वही प्रथम पंचवर्षीय योजना का बात कर रहे हैं। प्रथम पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना, तृतीय पंचवर्षीय योजना, यानी पंचम पंचवर्षीय योजना तक गया हुआ है ये। और पंचम पंचवर्षीय योजना तक देखिए, अगर इसका हम सही सही मिलान करें दोस्तों तो सही सही मिलान जो होगा वो प्रथम पंचवर्षीय योजना में सामुदायिक विकास को रखा गया था, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं, प्रथम पंचवर्षीय योजना में आप थोड़ा सा मिला लें इसको, जैसे कि अगर हम करें प्रथम पंचवर्षीय योजना में सामुदायिक विकास को देखा गया था। किसको देखा गया था? सामुदायिक विकास पर जोर दिया गया था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में तीव्र औद्योगिकीकरण पर विकास दिया गया था। तृतीय पंचवर्षीय योजना में, है ना, आधारभूत उद्योग पर दिया गया था जोर। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में दोस्तों, है ना, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम पर दिया गया था और पंचम में स्वावलंबन और स्थिरता पर दिया गया था जोर, क्योंकि आपको मालूम है कि पंचम पंचवर्षीय योजना के से पहले जो है वो इंदिरा गांधी की सरकार वगैरह सब गिर उर गई थी और आपका ये इमरजेंसी लागू हुआ था, आपको मालूम है पंचम पंचवर्षीय योजना। तो इसका सही सही आंसर हो जाएगा ए का वन, ए का टू, टू का वन, बाकी सबका बराबर हो जाएगा, यानी two one three four five, two one three four five. अब ये जिसमें होगा वही इसका आंसर होगा, टू वन थ्री फोर फाइव, इसका सही आंसर हो जाएगा सी, आपको याद रखना है, ठीक है। आइए अब हम झारखंड के पोर्शन की तरफ चलते हैं दोस्तों, जो कि काफ़ी उपयोगी आपके इन एग्जामों में है। अगर आप झारखंड सरकार के एग्जाम्स को दे रहे हैं तो, तो आपको बताना है पहला नंबर, ए, पहला बोल रहे हैं इकतीसवां नंबर प्रश्न है झारखंड का, तो पहला ही होगा, है ना, कि मुंडा विद्रोह की अवधि क्या थी। मुंडा विद्रोह की अवधि क्या थी आपको बताना है दोस्तों। तो मुंडा विद्रोह की अवधि क्या थी, तो ये देखिए मुंडा विद्रोह जो बेसिकली चला ना दोस्तों, वो अट्ठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ तक चला। और कई लोग ये कहते हैं कि संतानवे से उन्नीस सौ, तो नहीं, संतानवे में तूल धरा था, लेकिन विद्रोह का जो प्रारंभ अगर हम मानेंगे तो अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ तक ही मानेंगे, आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आइए, सीएनटी एक्ट लागू होने के पूर्व पहले वर्ष के सर्वे को क्या कहा जाता है? सीएनटी एक्ट ये सब पढ़ाएंगे हम, सीएनटी एक्ट में पढ़ाएंगे, जब पढ़ाएंगे सीएनटी एक्ट तो सीएनटी एक्ट के लागू होने के पूर्व और पहले अथी को क्या कहा जाता है, पहले वर्ष को क्या कहा जाता है? तो पहले वर्ष को ट्रवर्स सर्वे कहा जाता है दोस्तों, और दूसरे वर्ष को कैडस्ट्रल सर्वे कहा जाता है। तो देखिए ट्रवर्स सर्वे और कैडस्ट्रल सर्वे दोनों है, तो पहले वर्ष को ये कहा जाएगा, ये पहले वर्ष को, और इस प्रश्न का उत्तर भी यही होगा। लेकिन दूसरा वर्ष अगर पूछता तो कैसा कैडस्ट्रल सर्वे हम लोग बोलते हैं, ये दूसरा वर्ष के लिए हो जाएगा, ठीक है। आइए ध्यान दीजिएगा, कोयला भंडार में झारखंड का कौन सा स्थान है? भंडार के दृष्टिकोण से आपसे पूछ रहा है कि कोयले के भंडार में झारखंड का कौन सा स्थान है। तो आप जानते हैं कि कोयला भंडार हमारे पास बहुत ज़्यादा है और कोयला भंडार में झारखंड का जो है दोस्तों वो पहला स्थान है कोयला भंडार में, है ना, ध्यान दीजिएगा। हाँ, हालांकि उत्पादन झारखंड में कोयले का नहीं होता है सर्वाधिक, सर्वाधिक उत्पादन के दृष्टिकोण से बात करें तो उड़ीसा हो जाएगा प्रथम स्थान, ठीक है।
इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान झारखंड में स्थित है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, आप जानते हैं बांदीपुर कहाँ है? कर्नाटक में है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों, तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान लातेहार में है हमारा, और बेतला राष्ट्रीय उद्यान ही इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तिलैया डैम किस नदी पर है? आपको मालूम होना चाहिए कि तिलैया डैम दामोदर की सहायक बराकर नदी पर है तिलैया डैम, और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। निम्न में से किसे झारखंड का शिमला कहा जाता है? निम्न में से किसे झारखंड का शिमला कहा जाता है? देखिए झारखंड का शिमला रांची को कहा जाता है दोस्तों, और रांची को एक नाम से नहीं जाना जाता है, बल्कि झार रांची को झारखंड का स्विट्जरलैंड या शहीदों का शहर, झीलों का शहर, ये सारे नाम से, जलप्रपातों का शहर, ये सारे नाम से रांची को जाना जाता है। ध्यान देते चलिएगा आप, है ना। आइए, झारखंड में नगर निगम के कमिश्नर की नियुक्ति कौन करता है? झारखंड में नगर निगम के कमिश्नर की नियुक्ति कौन करता है? तो झारखंड में नगर निगम के कमिश्नर की जो नियुक्ति करता है वो राज्य सरकार करता है। और ऐसे भी है ना, पंचायत चुनाव या नगर निगम चुनाव करवाने का जो औचित्य होता है या दायित्व होता है वो राज्य सरकार का ही होता है। ऐसे अभी पॉलिटिकल में हमको पढ़ाना है स्थानीय प्रशासन, और वो देख लीजिएगा, एक दो दिन के बाद वीडियो जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों अगर नए हैं तो, ताकि आपको बहुत सारा इंपॉर्टेंट वीडियो यहाँ से मिल सके, ठीक है। आइए सैंतीसवां नंबर प्रश्न हो गया। अड़तीसवें नंबर प्रश्न की तरफ हम चलते हैं दोस्तों। तो अड़तीसवां नंबर प्रश्न क्या है हमारा कि झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी है? तो जग जाहिर है दोस्तों कि झारखंड के लगभग नब्बे प्रतिशत भूभाग पर कौन सी मिट्टी है? लाल मिट्टी है, और लाल मिट्टी ही पाई जाती है, ठीक है। झारखंड के किस जिले को भारत की अभ्रक राजधानी के नाम से भी जाना जाता है? तो ये क्या हो जाएगा आपका आंसर? कोडरमा को भारत की अभ्रक राजधानी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। झारखंड की प्रथम नागपुरी फिल्म कौन सी थी? ठीक है, तो झारखंड की प्रथम नागपुरी फिल्म जो थी दोस्तों वो सोनाकर नागपुर थी। ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, आपको याद रखना चाहिए, ठीक है, कि झारखंड की प्रथम नागपुरी फिल्म कौन सी थी? तो ये थी सोनाकर नागपुर थी, जो उन्नीस सौ चौरानवे में प्रदर्शित की गई थी सोनाकर नागपुर। और इस फिल्म के निर्माणकर्ता जो थे वो धनंजय थे, है ना, उन्नीस सौ चौरानवे में। ये भी आप जानते रहिए कि उन्नीस सौ चौरानवे में ये प्रदर्शित की गई थी और धनंजय के द्वारा इसको बनाया गया था, ठीक है। झारखंड की प्रथम फिल्म कौन सी थी? ठीक है, झारखंड की प्रथम फिल्म कौन सी थी आपको बताना है। तो झारखंड की जो प्रथम, एक तरह से प्रथम फिल्म अगर बात करें तो ये हिंदी फिल्म ही थी झारखंड की, है ना। हम्म, तो ये झारखंड की जो प्रथम फिल्म थी दोस्तों वो अक्रांत थी, है ना। झारखंड की प्रथम फिल्म अक्रांत थी। उन्नीस सौ अट्ठासी में बेसिकली ये रिलीज किया गया था और इसमें सदाशिव अमरपुरा, ठीक है, सदाशिव अमरपुरा इसमें अभिनेता के तौर पर थे, ठीक है।
वर्तमान में झारखंड में कितने नगर निगम हैं? वर्तमान में झारखंड में कितने नगर निगम हैं? तो आप जानते हैं दोस्तों, इसका प्रश्न का चर्चा हम पीछे भी कर चुके हैं कि वर्तमान में झारखंड में नौ नगर निगम है, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आइए अगर बात करें कि कौन-कौन से नगर निगम हैं तो कौन-कौन से हो जाएंगे दोस्तों? रांची, धनबाद, देवघर, चास, चास वही मुख्यालय है बोकारो का, आदित्यपुर, हजारीबाग, मेदिनीनगर, मानगो और गिरिडीह, ये नगर निगम है दोस्तों, ठीक है। किस वर्ष में संथाल परगना के 18 जिलों और छोटा नागपुर को मिलाकर झारखंड क्षेत्र स्वायत्त प्रसिद्ध परिषद का गठन किया गया था? तो झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का जो गठन किया गया था दोस्तों वो 9 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। कब? 9 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। तो इसका आंसर जो होगा सही बी हो जाएगा, ठीक है। मुख्यमंत्री स्मार्ट ग्राम योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? मुख्यमंत्री स्मार्ट ग्राम योजना किस वर्ष शुरू की गई थी दोस्तों, ये आपको बताना है, है ना, ये आपको बताना है। तो स्मार्ट ग्राम योजना ये मुख्यमंत्री रघुवर दास के द्वारा ही शुरू की गई थी 2015 में। और इसके तहत होगा क्या कि गांव-गांव में किसानों को टेक्निक दिया जाएगा, ऊर्जा वगैरह किस प्रकार से टेक्निक के तहत आप फसल वगैरह कर सकते हैं, उस तरह से आपको, है ना, ध्यान दीजिएगा। झारखंड के खिलाड़ी सिलवानुस डुंगडुंग का संबंध किस खेल से है? तो देखिए जब भी खेल वगैरह पूछा जाए और उसमें महिला का नाम आए तो मैक्सिमम महिलाओं में आपको जो मिलेंगी वो सिलवानुस डुंगडुंग में जैसे मिलेंगी दोस्तों। तो सिलवानुस डुंगडुंग का जो संबंध है वो आपको बताना है। तो सिलवानुस डुंगडुंग का संबंध यहाँ पर हॉकी से है दोस्तों, है ना। सिलवानुस डुंगडुंग का संबंध किससे है? हॉकी से है, आपको जान ध्यान में रखना है। हॉकी टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं सिलवानुस डुंगडुंग, ठीक है, याद रखिएगा। पीके बनर्जी का संबंध किस खेल से है? ठीक है, पीके बनर्जी का संबंध किस खेल से है ये बताना है आपको दोस्तों। तो झारखंड में पीके बनर्जी का जो संबंध है वो फुटबॉल से है दोस्तों, आपको याद रखना है। किससे है? फुटबॉल से है। बात करें जयंत तालुकदार एवं द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित पूर्णिमा महतो का संबंध किस खेल से है? देखिए ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पूर्णिमा महतो का संबंध किस खेल से है। तो देखिए पूर्णिमा महतो का संबंध जो है दोस्तों वो आर्चरी से है बेसिकली। किससे है? आर्चरी। आर्चरी का मतलब होता है तीरंदाजी। और उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने टाटा स्टील एंड कंपनी में ज्वाइनिंग ले लिया था, आपको ध्यान में रखना है, द्रोणाचार्य पुरस्कार पाने के मतलब कि पाने से पहले ही, ठीक है। सैंतालीसवां अड़तालीसवां नंबर प्रश्न का अगर हम चर्चा करें तो अड़तालीसवां नंबर प्रश्न जो हमारा होगा दोस्तों वो क्या होगा? अड़तालीसवां नंबर प्रश्न देखिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? ये मैंने आज ही बताया कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला झारखंड का पश्चिमी सिंहभूम है, ठीक है। आइए, विनोबा भावे विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? तो विनोबा भावे विश्वविद्यालय की स्थापना सिद्धू कानू के साथ ही उन्नीस सौ बानवे में की गई थी दोस्तों, आपको याद रखना, ठीक है। भारी इंजीनियरिंग उद्योग की स्थापना कब की गई, यानी एच ई सी की स्थापना कब की गई थी आपको बताना है। तो एच ई सी की स्थापना जो थी वो उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी दोस्तों, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। इक्यावनवां नंबर प्रश्न का बात करें, झारखंड के किस शहर को छोटनागपुर का प्रवेश द्वार कहा जाता है? ये देखिए कई बार रिपीटेड प्रश्न है, तो चतरा को छोटनागपुर का प्रवेश द्वार कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। नागवंशी राजाओं की राजधानी का सही क्रम लगाएं। देखिए ये प्रश्न इतिहास से है झारखंड के, जहाँ से आपको बहुत महत्वपूर्ण ये सब याद रहना चाहिए ताकि ये प्रश्नों में पूछे तो आप टिक लगा करके और अपने सफलता को हासिल करें दोस्तों। तो बावनवा नंबर प्रश्न का जो आंसर होगा वो बावनवा नंबर प्रश्न का जो आंसर होगा दोस्तों वो बेसिकली होगा कि नागवंशी राजाओं का जो राजधानी रहा बेसिकली वो सुतियांबे, सुतियांबे के बाद चुटिया, चुटिया के बाद खोखरा, खोखरा या कोकरा बोलते हैं, उसके बाद दोईसा, पालकोट, उसके बाद रातूगढ़ रहा दोस्तों। तो सुतियांबे, चुटिया, खोखरा, ठीक है। तो सुतियांबे, चुटिया, खोखरा, आगे दिया हुआ नहीं, आगे देता तो दोईसा वगैरह होता, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। तिरपनवें नंबर प्रश्न की तरफ अगर हम चलें तो तिरपनवा नंबर प्रश्न है, टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई? तो अगर ये आपको याद रहता है कि टाना भगत आंदोलन के नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो जतरा भगत थे, और इस आंदोलन की शुरुआत 1914 में हुई थी दोस्तों, अप्रैल 1914 में, ठीक है। शेखर बोस किस खेल के विख्यात प्रशिक्षक हैं? चौवनवा नंबर प्रश्न का है, शेखर बोस किस खेल के विख्यात प्रशिक्षक हैं? तो शेखर बोस से आपको याद रखना है, तो शेखर बोस जो है दोस्तों वो वॉलीबॉल के विख्यात प्रशिक्षक हैं, यानी टीचर है, कोच हैं वॉलीबॉल के, ठीक है। झारखंड का एकमात्र जिला जहां से होकर गंगा नदी प्रवाहित होती है, यह देखिए कई बार पूछा गया प्रश्न है और इसमें भूगोल में भी मैंने बताया है इसको कि <clears throat> झारखंड का एकमात्र जिला जहां से गंगा नदी प्रवाहित होती है, तो ये जो है वो साहिबगंज हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। आइए, सोन नदी झारखंड के किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? सोन नदी झारखंड के किस जिले में प्रवेश करती है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो गढ़वा हो जाएगा, क्योंकि जो गढ़वा है वो झारखंड के उत्तरी पश्चिमी इलाके में है, पॉइंट पर है, और वहीं से सोन नदी गुजरती है, ठीक है। गढ़वा पलामू से होकर गुजरती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी को देव नदी के नाम से भी जाना जाता है? तो निम्नलिखित में से कौन सी नदी को देव नदी के नाम से, तो दामोदर को देव नदी के नाम से, बेसिकली देवनद के नाम से जाना जाता है इसको दोस्तों, है ना। आइए अब बात करते हैं अंठानवे नंबर, अंठानवा नंबर प्रश्न का। तो झारखंड में कुल कितने औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण हैं? झारखंड में कुल कितने औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण हैं? तो झारखंड में अगर हम बात करें दोस्तों तो कुल जो है वो चार विकास औद्योगिक प्राधिकरण है। कितने हैं? चार विकास औद्योगिक प्राधिकरण है। कौन कौन है? आयडा है, बियडा है, रियाडा है और अस्पाइडा है। ठीक है, झारखंड का कौन सा एकमात्र जिला उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है? वाह, है ना, ये गढ़वा है दोस्तों, झारखंड का उत्तर प्रदेश से स्पर्श करता है गढ़वा। झारखंड में जिला स्तर पर आपदा राहत का कार्य कौन नियंत्रित करता है? झारखंड में जिला स्तर पर आपदा राहत का कार्य कौन नियंत्रित करता है? तो आपदा राहत का कार्य कौन नियंत्रित करता है दोस्तों, आपको बताना है। साठवें नंबर प्रश्न का जो आंसर होगा वो जाहिर सा बात है कि जिला स्तर पर जो आपदा राहत का कार्य करेंगे वो करेंगे डीडीएमए नियंत्रित करता है इसको, और इसके अध्यक्ष जो होते हैं वो उपायुक्त होते हैं बेसिकली, यानी डीसी होते हैं इसके उपायुक्त अध्यक्ष। ठीक है, याद रखिएगा। इकसठवां नंबर प्रश्न, झारखंड के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार झारखंड में सर्वाधिक विस्तारित है। ठीक है, झारखंड में सर्वाधिक विस्तारित है कौन सा चट्टान विस्तारित है सर्वाधिक दोस्तों, आपको बताना है कि झारखंड में कौन सा चट्टान सर्वाधिक विस्तारित है। तो इसमें आर्कियन क्रम के चट्टान सर्वाधिक विस्तारित है। मैंने भारत का धरातलीय स्वरूप में इस बात की चर्चा की है और बहुत अच्छा से चर्चा की है इसकी, आप याद रखिएगा। ठीक है, झारखंड राज्य मानचित्र पर अवस्थित है। देखिए झारखंड राज्य मानचित्र के किस ओर अवस्थित है तो आपको बताना है, तो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। ठीक है, आइए, राजमहल ट्रैप का निर्माण हुआ, किससे निर्माण हुआ राजमहल ट्रैप का? अगर आप थोड़ा सा नॉलेज रखते होंगे तो राजमहल में आप जानते होंगे दोस्तों कि राजमहल ट्रैप का जो निर्माण हुआ है वो लगभग चट्टानों के टकराने से हुआ है। किससे हुआ है? चट्टानों के टकराने से हुआ है राजमहल ट्रैप का निर्माण, है ना, याद रखिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड की सबसे कम ऊंचाई वाला पठार है? निम्नलिखित में से झारखंड का कौन सा सबसे कम ऊंचाई वाला पठार है? तो इसका सबसे अच्छा जो आंसर होगा यहाँ पर दिख रहा है आपको, वो हो जाएगा निचला हजारीबाग का पठार। इसका ऊंचाई सबसे कम है। और सबसे ऊंचा पूछता है दोस्तों तो वो हो जाता है पाट का प्रदेश, पाट, पाट का प्रदेश हो जाता है इसका सही आंसर। ठीक है, याद रखिएगा। इनमें से कौन सा जलप्रपात रांची जिले में नहीं है? ठीक है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जलप्रपात रांची जिले में नहीं है। तो देखिए धारागिरी, हाँ ये रांची में नहीं है। ठीक है, सोनुआ रांची में है, हुंडरू रांची में, गौतम धारा रांची में है। तो ये धारागिरी जो होगा ये आपका सही आंसर हो जाएगा, आपको याद रखना है। पैंसठवां नंबर प्रश्न। छियासठवां नंबर प्रश्न की तरफ अगर हम चले दोस्तों तो छियासठवां नंबर जो प्रश्न है हमारा, कांच उद्योग के कारखाने स्थापित हैं। तो आपको मैंने बताया था कि इंडो असाई कांच उद्योग जो कारखाना है, बेसिकली इसको ग्लास फैक्ट्री बोलते हैं, और ये वर्तमान में बंद ही है क्योंकि बड़ा हानि पहुंच रहा था। तो ये भुरकुंडा में है, झारखंड के भुरकुंडा में, रामगढ़ जिला में पड़ता है ये भुरकुंडा, ग्लास फैक्ट्री के नाम से है, भदानी नगर जगह का नाम है, भुरकुंडा में वही है, है ना, याद रखिएगा। चलिए, कौन सही सुमेलित नहीं है आपको याद रखना है, है ना, कौन सही सुमेलित नहीं है आपको याद रखना है इस बात को। तो यहाँ पर देखिएगा कि पद्मा का किला, आप बताइए कि पद्मा का किला जो है क्या हजारीबाग में है दोस्तों? ठीक है, तो पद्मा का किला हाँ हजारीबाग में है। पलामू का किला हाँ लातेहार में। इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है आदमी को कि पलामू का किला तो पलामू में होगा, नहीं, पलामू बटा जब तो लातेहार में आ गया पलामू का किला। ठीक है, पंचकोट का किला धनबाद में है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पोराहाट का किला दोस्तों पूर्वी सिंहभूम में नहीं है। पोराहाट का किला, पोराहाट का किला पूर्वी ना होकर के पश्चिमी सिंहभूम में। बताइए कितना डीप से, मतलब डीप नहीं बोल सकते इसको, कितना क्लोज ऑप्शन दिया है इसका। ठीक है, आइए झारखंड के निम्नलिखित पारंपरिक त्योहारों पर विचार करें। ठीक है, देसावली, भाई भीख और जनी शिकार, उपरोक्त में से, ठीक है, किसे बारह वर्ष के अंतराल पर मनाया जाता है? उपरोक्त में से किसे बारह वर्ष के अंतराल पर मनाया जाता है? ये देखिए दोस्तों, बारह वर्षों के अंतराल पर, ठीक है, ये तीनों का तीनों मनाया जाता है, देसावली भी, भाई भीख भी और जनी शिकार भी। ठीक है, ध्यान से समझिए, जनी शिकार आप जान रहे होंगे कि जनी शिकार जो होता है, महिलाएं शिकारी की वेशभूषा धारण करके और जंगलों में निकलती थी और दिन भर जो मारती थी उसको सरना स्थल पर ला करके और रात में उसका बंटवारा होता था उन जानवरों का जिसका खाया जाता था मांस। भाई भीख देखिए क्या होता है कि इसमें जो विवाहित महिलाएं होती हैं वो अपने भाई से भीख मांग कर, भीख मांग कर नहीं मतलब कह सकते हैं भाई से भीख मांग कर, यानी कि साड़ी कपड़ा वगैरह देते थे भाई और उनके लिए दुआएं करती थी भाई भीख। देसावली माता को समर्पित ये पर्व है जिसमें भैंसा की बलि दी जाती है। ठीक है, याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, एक दो तीन तीनों। ठीक है, झारखंड की वर्तमान विधानसभा में महिला विधायकों की संख्या कितनी है? है ना, झारखंड की वर्तमान विधानसभा में महिला विधायकों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो झारखंड की वर्तमान विधानसभा में कुछ दस, कुल दस महिला विधायक हैं। कितनी हैं? कुल कितने विधायक हैं? दस महिला विधायक हैं, याद रखिएगा। जिसमें से एक हमारी बड़का गांव की अम्बा प्रसाद भी हैं, माननीय जोगेंद्र साव की पुत्री हैं और बहुत बेहतरीन कार्य कर रही हैं बेचारी और सबसे शिक्षित भी हैं। हमको तो लगता है कि उन्हीं को शिक्षा मंत्री बनाना चाहिए जगन्नाथ महतो की जगह <laughs> तो सबसे बेहतर रहेगा, क्योंकि शिक्षित भी हैं, नवयुवक भी हैं, वो नवयुवती भी हैं, है ना, ध्यान दीजिएगा। झारखंड में सुंदर एवं आकर्षक हाथ से बने कपड़ों की कारीगरी के लिए प्रसिद्ध जनजाति कौन सी है? हाथ से बने कपड़ों के लिए कौन सी जनजाति प्रसिद्ध है दोस्तों? तो आपको याद रखना है कि ये चीक बड़ाइक है। कौन है? चीक बड़ाइक। इसका आंसर जो होगा सी हो जाएगा। आइए अब हम सामान्य विज्ञान के पोर्शन में चलते हैं। इसमें से इकहत्तरवां नंबर प्रश्न जो है दोस्तों वो आपका है, वायरस के विकास के लिए, किसकी आवश्यकता होती है? ठीक है, जीवाणुओं की, पौधों की, जानवरों की या जीवित कोशिकाओं की। तो सिंपल सा बात है कि देखिए वायरस जब बाहर रहता है तो वो मृत माना जाता है और जब जीवित कोशिका में जाता है तो वो जीवित माना जाता है। तो जाहिर सी बात है कि जीवित कोशिका में जाएगा तभी वायरस का विकास संभव है। इसका सही आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, जीवद्रव्य की खोज किसने की थी? तो देखिए दोस्तों, अगर यहाँ पर आपका जो रहता है ना, यहाँ पर जीवद्रव्य का अगर बात करें तो एक और वैज्ञानिक का नाम आता है, उस वैज्ञानिक का नाम जो आता है आपका रॉबर्ट कोच आता है। तो रॉबर्ट कोच अगर रहते तो वो भी आंसर होता है, लेकिन रॉबर्ट कोच की सहायता भी की थी तो हुजार्डिन का नाम आता है। यहाँ पर हुजार्डिन को आपको आंसर में लगा देना है। ठीक है, आइए, जब गेंद जमीन पर उछाली जाती है तब अचानक क्या परिवर्तित होता है? जब गेंद जमीन पर उछाली जाती है तब अचानक, तो देखिए दोस्तों इसका अचानक जो परिवर्तित होगा ना, अचानक इसका संवेग परिवर्तित होगा, चाल नहीं, चाल तो आप उस चाल से फेंकिएगा, ठीक है, अचानक इसका संवेग परिवर्तित होगा, आपको याद रखना है। ठीक है, चाल भी परिवर्तित होगा, मास भी इसका अलग होगा, तो मास इंटू वेलोसिटी ही तो संवेग होता है। ठीक है, याद रखिएगा। वेरिसेला जोस्टर विषाणु, विष्णु दिखा हुआ है, देखिए वेरिसेला जोस्टर विषाणु से कौन सा रोग होता है? तो आपको बताना है, क्या वेरिसेला जोस्टर विषाणु से पोलियो होगा, चेचक होगा, रेबीज होगा कि हैजा होगा? बताइए बताइए, ये मैंने बताया है इस बात को कि वेरिसेला जोस्टर विषाणु से कौन सा होता है, तो इससे चेचक होता है दोस्तों, है ना, चेचक होता है जिसको छोटी माता आप कहते हैं। ठीक है, आइए चौहत्तरवां नंबर प्रश्न हो गया। अब हम लोग पचहत्तरवें नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। और जो पचहत्तरवां नंबर प्रश्न है हमारा, दरियाई घोड़ा को निम्नलिखित में से किस वर्ग के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है? दरियाई घोड़ा को निम्नलिखित में से किस वर्ग के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है? ये पॉइंट आप लिख लीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे दरियाई घोड़ा, आप एक पॉइंट लिखिएगा जो जो यहाँ पर पढ़ रहे हैं हमारे ऑफलाइन क्लासेस के बच्चे या तो फिर जो कोई भी भाई हैं, है ना, पूरे झारखंड भर में से जो देख रहे हैं वो लिखिएगा कि जैसे देखिए दरियाई घोड़ा घोड़ा कहने के लिए, ठीक है, लेकिन इसको मत्स्य श्रेणी में रखा जाता है, मछली के श्रेणी में रखा जाता है दरियाई घोड़ा को। सिर्फ इसी को नहीं, इसके अलावा दोस्तों तारपीडो को, अस-, अस्कोलियोडन को, रेहू को, कतला को। खैर रेहू कतला तो आप जानते ही होंगे कि मछली होता है और ये शीत रक्त जीवी होते हैं, यानी कि इनका खून ठंडा होता है दोस्तों। तो दरियाई घोड़ा और तारपीडो, ये दो प्रश्न पूछा जा सकता है कि मत्स्य श्रेणी में ही आते हैं, ध्यान दीजिएगा, है ना, हाँ याद रखिए।
मानव नेत्र में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो ज़ाहिर सा बात है कि मानव नेत्र में प्रतिबिंब रेटिना में बनता है दोस्तों। कहाँ बनता है मानव नेत्र में प्रतिबिंब? रेटिना में बनता है और यही इसका कैमरा भी कहलाता है, ठीक है। कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच विद्यमान रहती है? कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच विद्यमान रहती है, ये बताया मैंने, यानी छाती में, छाती के बीचों बीच, जो एक तरह से कह सकते हैं कि ये बुढ़ापे के साथ साथ इसका विघटन हो जाता है या बुढ़ापा के साथ साथ ये ख़त्म हो जाती है, समाप्त हो जाती है या कमज़ोर हो जाती है। तो ये देखिए वाल्व ग्रंथि है, थाइमस ग्रंथि है दोस्तों, आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सा ग्रंथि है? थाइमस ग्रंथि, ठीक है, याद रखिएगा। अचार एवं मुरब्बों में जीवाणु का संक्रमण होते ही जीवाणु क्यों मर जाते हैं? ठीक है, अचार एवं मुरब्बों में जीवाणु का संक्रमण होते ही जीवाणु क्यों मर जाते हैं? क्योंकि देखिए दोस्तों, इसका बड़ा खतरनाक बायोलॉजिकल इफेक्ट है कि इनके जो जीव द्रव्य होते हैं, जैसे जीवाणु का संक्रमण हुआ तो अचार और मुरब्बों में जीव द्रव्य जो होंगे धीरे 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 सिकुड़ने लगेंगे, यानी जीव द्रव्य का संकुचन हो जाता है, याद रखिए, जिसके कारण ये मृत्यु को प्राप्त होते हैं, ठीक है। वृक्क प्रतिदिन लगभग कितने लीटर रक्त का शुद्धिकरण करता है? तो मैंने बताया है इसको, आप लिख भी लीजिएगा अगर नहीं लिखा है तो। तो 180 लीटर आपको याद रखना है कि 180 लीटर, मिलीलीटर नहीं, 180 लीटर रक्त का शुद्धिकरण करता है वृक्क प्रतिदिन, है ना, याद रखिएगा। खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? ठीक है, खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है आपको बताना है। अस्सी नंबर प्रश्न का आंसर जो होगा वो खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है दोस्तों? तो ये कॉकरोच में पाया जाता है, तेलचट्टा जिसको बोलते हैं, खुला परिसंचरण तंत्र इसी में पाया जाता है, ठीक है। ध्वनि तरंगे निम्नलिखित में से किस माध्यम में संचरण नहीं कर सकती? ध्वनि तरंगे निम्नलिखित में से किस माध्यम से संचरण नहीं कर सकती? इक्यासीवां नंबर प्रश्न का जो आंसर होगा, इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो किस माध्यम में संचरण नहीं कर सकती? तो निर्वात में, ठीक है। ध्वनि को संचरण करने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती ही है, आप याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। विद्युत बल्ब में क्या उल्लेखित किया जाता है? तो विद्युत बल्ब में आप जानते हैं एक तो वोल्ट किया जाता है दोस्तों और एक वाट किया जाता है, यानी वाट शक्ति का मात्रक होता है और वोल्ट क्या होता है, एक तरह से विभवांतर का मात्रक होता है, यानी विभवांतर किससे, धारा से निरूपित होती है। तो बिरासीवां नंबर प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो शक्ति और वोल्टेज, ठीक है। वोल्ट मतलब वोल्टेज यानी विभवांतर और वाट मतलब शक्ति, ठीक है। शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है, तो शक्ति और वोल्टेज, ठीक है, याद रखिएगा। आगे सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? ठीक है, तिरासीवां नंबर प्रश्न है, सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? वैद्युत संयोजी बंधन, सहसंयोजी बंधन, उपसहसंयोजी बंधन, हाइड्रोजन बंधन। तो सभी जानते हैं कि इसमें इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड होता है, वैद्युत संयोजी बंधन का हिंदी ही हुआ, इंग्लिश हुआ इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रण गहनों की धुलाई हेतु प्रयुक्त किया जाता है? तो, तो निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रण गहनों की धुलाई हेतु प्रयोग किया जाता है? तो एक्वारेजिया किया जाता है दोस्तों। कौन सा? एक्वारेजिया किया जाता है। देखिएगा इसमें एक्वारेजिया क्या है, टेंथ क्लास में आप लोग पढ़े होंगे कि H C L, basically H C L और एच एन ओ थ्री का मिश्रण होता है, एच सी एल और एच एन ओ थ्री का मिश्रण होता है, जिसमें एच सी एल का जो अनुपात होता है तीन और एच एन ओ थ्री का जो मिश्रण होता है दोस्तों वो एक होता है, आप जानते ही हैं, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था और इनको इसके लिए नोबेल भी मिला था? तो रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? तो बैकुलर ने किया था, ठीक है, बैकुलर ने किया था रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार, आपको याद रखना बैकुलर ने। कई लोगों का ये मत होगा कि मैडम क्यूरी ने, नहीं, मैडम क्यूरी ने रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार नहीं किया था दोस्तों, बल्कि मैडम क्यूरी को एक तरह से हेनरी बैकुलर ने किया था इसका, और मैडम क्यूरी ने बाद में इस पर रिसर्च किया, जिसके बाद इनको आविष्कार भी पुरस्कार मिला था, ऑस्कर, ऑस्कर बार बार बोल देते हैं नोबेल का, है ना, याद रखिएगा। छियासीवां नंबर प्रश्न की तरफ अगर हम चले दोस्तों, तो छियासीवां नंबर जो प्रश्न है हमारा, वो छियासीवां नंबर प्रश्न क्या है देखिएगा यहाँ पर, ठीक है। परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, किसके रूप में? ईंधन बनाने में, बिजली बनाने में, ताप पैदा करने में, इनमें से कोई नहीं। तो जनरल सा बात है दोस्तों, देखिएगा आप कि इसका जो प्रयोग किया जाएगा वो बिजली बनाने में। ऐसे भी मैंने बताया कि जो यूरेनियम ये सब का विखंडन किया जाता है उससे बिजली ही प्राप्त किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है? इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हैजा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। महामारी के रूप में भी फैल जाता है और स्थानिक भी होता है, याद रखिएगा, ठीक भी हो जाता है। अब पौधे द्वारा किस प्रकार की प्रकाश सबसे ज़्यादा अवशोषित होती है, है ना, पौधे द्वारा किस प्रकार की प्रकाश सबसे ज़्यादा अवशोषित होती है, तो आपको बताना है कि कौन सा प्रकाश। आप देखिए कि प्रकाश संश्लेषण का जो रेट होता है वो सबसे ज़्यादा किस रंग में होता है दोस्तों, मैंने बताया है इस बात को। तो सबसे ज़्यादा किस रंग में होता है? तो लाल रंग में होता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा लाल रंग में होता है और नीले रंग में होता है, हरे रंग में होता है, ठीक है। इसलिए ध्यान से देखिएगा, नीले और हरे रंग में लगभग बराबर बराबर हो जाता है, इसलिए यहाँ पर लाल और नीला को ही हम लगाएंगे, आपको याद रखना है। इंडिगो वगैरह तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भाग ही नहीं लेते हैं, है ना। नीले रंग का सबसे कम होगा और लाल रंग का सबसे ज़्यादा होगा, आप याद रखिएगा। नीला रंग या हरा रंग लगभग बराबर होता है, याद रखिएगा इसको, ठीक है।
नवासीवां नंबर प्रश्न है, यदि कोई व्यक्ति अपने भोजन में दूध, अंडे, ब्रेड का सही सेवन करे तो वह कौन सा रोग से ग्रसित हो जाएगा? दूध, अंडे, ब्रेड का ही सेवन करे तो वह कौन सा? आप देखिए यहाँ विटामिन से प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे कि दूध, अंडे, रक्त का जो सही से सेवन करेगा तो देखिए दूध, अंडा और ब्रेड में ये तीनों चीज़ तो ठीक है, सभी विटामिन से परिपूर्ण है, लेकिन इन तीनों चीज़ में खटाई नहीं पाया जाता है। यानी खटाई का मतलब विटामिन सी नहीं पाया जाएगा। और विटामिन सी देखिए कितना कॉमन सा क्वेश्चन है कि अगर विटामिन सी नहीं पाया जाएगा तो विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होगा? स्कर्वी। देखिए इस प्रकार से भी आपको याद रखना होता है दोस्तों, और बहुत बेहतर तरीका से आपको जानना होता है, याद रखिएगा, है ना। मेंडल की अनुवांशिकता सिद्धांत किस पर आधारित है? है ना, ग्रेगर जॉन मेंडल ने जो अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया वो किस पर आधारित था? तो ये लैंगिक जनन पर आधारित था दोस्तों, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि पौधों में इन्होंने संक्रमण करवाया था तो पौधा भी जीवित माना जाता है और एक प्रकार का लैंगिक जनन ही हो जाएगा ये, तो लैंगिक जनन पर आधारित था। ठीक है दोस्तों, तो आशा करते हैं कि आज का SET PRACTICE आपको मज़ा आया होगा करके, और इसी प्रकार से आप करते रहें। और जो जो प्रश्न आपको लगते हैं कि हाँ ये लिखने चाहिए, और कई प्रकार के ऐसे प्रश्न होंगे जो नए नए प्रश्न मिलेंगे आपको, और बहुत बेहतर तरीके से आप इसको याद करते जाएं और अपनी तैयारी को बेहतर बनाते जाएं दोस्तों, है ना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हैं तो, ठीक है। और शुभ रात्रि दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद deepakgsacademy परिवार से जुड़ने के लिए। दुआ बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। शुभ रात्रि।